Hello friends, Somya's kitchen में आपका स्वागत है।
आज बना रहे हैं वेज कोफ्ते, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आप एक बार ज़रूर बना करके देखें। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो आप कमेंट ज़रूर करें, आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है। तो चलिए कोफ्ते बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने पूरी तैयारी की है। तैयारी करने के लिए सबसे पहले ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। ग्रेवी की तैयारी करने के लिए दो प्याज लिए, मीडियम साइज़ की प्याज है जिसका कि पेस्ट बनाना है, तो कट करके मैंने मिक्सी के जार में डाल दिए हैं। अब इसका पेस्ट बना लेंगे, एकदम महीन पेस्ट होता है ना, वैसा पेस्ट बनाना है। ये देखिए इस तरीके से महीन पेस्ट बन करके तैयार हो गया है। या तो आप इसी जार में टमाटर का पेस्ट बना लें या फिर आप दूसरा जार ले लें। इसमें मैंने दो लहसुन की कली डाली है, एक अदरक का टुकड़ा डाला है, ज़रा सी शिमला मिर्च डाली है, चार पांच हरी मिर्च डाली है। अब टमाटर डालेंगे, पांच मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। जितनी ग्रेवी आपको बनानी हो उस हिसाब से आप सामान को ले लें। और टमाटरों को भी कट करके इस तरीके से मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसका एक महीन पेस्ट बना लेंगे, क्योंकि एकदम क्रीमी ग्रेवी बनानी है तो इसके लिए टमाटर को छान करके लेंगे। और थोड़ा सा पानी डाला है, करीब आधा कप पानी डाल करके टमाटर को इस तरीके से छान लिया। ये ग्रेवी की तैयारी कर रहे हैं कोफ्ते के लिए। पहले से तैयारी कर लेंगे तो दिक्कत नहीं होगी। ये टमाटो केचप डाल रही हूँ, वन टेबल स्पून के करीब टमाटो केचप जो टमाटर की प्यूरी बनाई है उसमें डाल दिए। काफ़ी लोगों को टमाटो केचप का टेस्ट पसंद नहीं आता तो ना डालें। टू टीस्पून करीब धनिया पाउडर डाला है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डाला है, वन टीस्पून भुना जीरा डाला है और टू टीस्पून के करीब लाल मिर्च पाउडर डाला है। ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है। अच्छी तरीके से मिला देंगे, मसाले अच्छी तरीके से मिक्स हो जाने चाहिए। पेस्ट को अलग रख देंगे। अब बनाएंगे कोफ्ते। कोफ्ते बनाने के लिए गाजर ली है, पत्ता गोभी लिया है, शिमला मिर्च ली है, जो भी सब्जी आपको पसंद हो वो ले सकते हैं। और ये दो उबले हुए आलू लिए हैं। आप चाहें तो सब्जियों को ग्रेट कर सकते हैं। मैं सब्जियों को चॉपर में चॉप कर रही हूँ और इस तरीके से गाजर को डाल देंगे। और जो मोटा वाला डंठल होता है ना बीच में, अगर ज़्यादा मोटा हो तो उसको निकाल देंगे। इस तरीके से चॉप कर लेंगे बिल्कुल महीन महीन, और बहुत ही अच्छी तरीके से चॉपर में चॉप हो जाती है, बिल्कुल महीन चॉप होती है। इस तरीके से आप देख सकते हैं। एक बॉल में डालते जाएंगे सभी सब्जियों को। अब इसमें डाल देंगे पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को भी एकदम महीन कर लेंगे। साथ ही मैं इसमें शिमला मिर्च डाल रही हूँ, जिससे कि साथ ही साथ चॉप हो जाएगी। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल चॉप हो गई है। आप इस तरीके से एक बॉल में इकट्ठा करते जाएं। अगर आप प्याज और लहसुन नहीं खाते हैं तो दोनों चीज़ों को स्किप कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है इसमें डालना। एक ब्रेड ली है, ब्रेड को भी चॉपर में ही चॉप कर ले रही हूँ। इस तरीके से मतलब ब्रेड क्रम्स बना लिया। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा आसानी से बन जाता है। अब सब्जियों में डालेंगे नमक, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, सभी मसाले आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। गरम मसाला डालेंगे, थोड़ा सा भुना जीरा डालेंगे, हरा धनिया डालेंगे काफ़ी सारा। अब इसमें अदरक, मिर्च और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अब जो आलू हैं उनको या तो आप मैश कर लें या फिर आप ग्रेट कर लें। इस तरीके से हल्के से गर्म आलू हैं इसलिए बहुत ही अच्छी तरीके से मैश हो रहे हैं।
उसी सब्जियों में मिक्स कर देंगे दोनों आलूओं को इस तरीके से मैश करके। अब इसमें डालेंगे ब्रेड क्रम्स। तो ब्रेड क्रम्स अभी पूरा नहीं डालेंगे, थोड़ा डालेंगे, ज़रूरत पड़ेगी तो और डाल देंगे। वन टेबल स्पून के करीब बेसन डाला है, टोटल टू टेबल स्पून बेसन लिया था। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे सभी चीज़ों को, जितनी ज़रूरत होगी उतना ही बेसन और ब्रेड क्रम्स डालेंगे। देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से सभी चीज़ें मिक्स हो गई। हल्का सा ज़रूरत पड़ी है तो मैंने पूरा ब्रेड क्रम्स डाल दिया है और टू टेबल स्पून इसमें बेसन डाला है। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और आप इस तरीके से हाथ से बना करके देख लें कोफ्ते को कि kofta बन रहा है या नहीं बन रहा। आप इसको वेजिटेबल कटलेट भी बना सकते हैं, इसके बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और इस तरीके से हाथ पे ऑयल लगा करके कोफ्ते की शेप देंगे, चाहे तो ओवल शेप में या गोल शेप में, जो भी आपको पसंद हो। और इस तरीके से शेप देने के बाद ये मैंने लिया है वन टेबल स्पून के करीब कॉर्नफ्लोर है, इसमें हल्का सा
कोफ्ते को इस तरीके से रोल कर देंगे जिससे कि कोफ्ते फटेंगे नहीं बिल्कुल भी।
kofta बन करके तैयार हो गया है और प्लेट में रखते जाएंगे। सेम तरीके से सभी कोफ्ते बना करके रख लेंगे और ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। ये देखिए सभी कोफ्ते बन करके तैयार हो गए हैं। अब इसको मीडियम हाई हीट पर तलेंगे और जब तलेंगे पहले एक kofta डाल करके देखेंगे कि फट तो नहीं रहा है कहीं, फिर उसके बाद आगे कोफ्ते डालेंगे। तो मैंने ये क्योंकि छोटी कढ़ाई रखी है ना, तो तीन से चार कोफ्ते आराम से तल जाएंगे इसमें। और मीडियम हाई हीट पर कोफ्तों को तलना है, मतलब बहुत ज़्यादा स्लो पे भी नहीं तलना है, बहुत ज़्यादा हाई पे भी नहीं तलना है। ये देखिए जो पहले kofta डाला था कितनी अच्छी तरीके से तल गया है, बहुत ही टेस्टी कोफ्ते बने थे।
आप इसी मिक्सचर से वेजिटेबल कटलेट भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बने थे। एक ही मिक्सचर से दो दो रेसिपी बना सकते हैं।
बहुत ही टेस्टी कोफ्ते बन करके तैयार हो गए। सभी कोफ्ते तल लिए मैंने, ये देख सकते हैं। अब बनाएंगे ग्रेवी। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने कढ़ाई रखी है, कढ़ाई में डाला है टू टीस्पून घी और टू टीस्पून ऑयल। ऑयल को गर्म हो जाने देंगे। इसमें हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे, दो तेज़पत्ते डालें, हल्का सा भूनेंगे। अब इसमें प्याज का पेस्ट जो बनाया था वो डाल देंगे और अच्छी तरीके से मिक्स करते जाएंगे। हल्का सा गुलाबी करना है प्याज के पेस्ट को। जब हल्का सा गुलाबी हो जाएगा प्याज का पेस्ट तब इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे कि ना बहुत अच्छा कलर आता है सब्जी का। जब मिर्च अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगी तब इसमें डाल देंगे जो टमाटर का पेस्ट बना करके रखा था उसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। टोटल करीब एक कप पानी डाला है इसमें मैंने। अच्छी तरीके से उबाल आ जाने देंगे। उबाल आने के बाद इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अनुसार। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद अब इसको दो से तीन मिनट तक उबलने देंगे। जब दो से तीन मिनट हो जाएंगे उबलते हुए इसमें डालेंगे वन टीस्पून चीनी और वन फोर्थ कप क्रीम। ये फ्रेश क्रीम है, आप चाहें तो दूध के ऊपर जो मलाई होती है उसको भी फेंट करके डाल सकते हैं। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे।
क्रीम भी अच्छी तरीके से मिक्स हो गई है, आप देख सकते हैं, और उबाल भी आ गया है ग्रेवी में। अब इसमें डाल देंगे दूध। ये एक कप दूध लिया, ये एक कप दूध है, पहले थोड़ा सा दूध डाला है। आप देख सकते हैं जब दूध में उबाल आ जाएगा, मतलब ग्रेवी में उबाल आ जाएगा, फिर इसमें जो बचा हुआ दूध है वो पूरा डाल देंगे। तो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, अगर आपको बहुत ज़्यादा थिक रखनी है तो थिक भी रख सकते हैं। अब इसमें डालेंगे वन टीस्पून कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद अब इसको ढक कर के पकाएंगे तीन से चार मिनट तक। अब जब तीन से चार मिनट हो जाएंगे तो देख सकते हैं आप ग्रेवी का कलर और टेक्सचर कितना अच्छा हो गया है। अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद बहुत ज़्यादा पतली ग्रेवी ना करें और बहुत ज़्यादा थिक भी ना करें, क्योंकि कोफ्ते डालने के बाद काफ़ी गाढ़ी हो जाती है ग्रेवी। और जब कोफ्ते को सर्व करना होता है ना, तभी कोफ्ते को डालें करीब पाँच मिनट पहले, जिससे कि कोफ्ते थोड़ी सी ग्रेवी को सोख लें।
अगर आप पहले से कोफ्ते को डाल देंगे तो कोफ्ते पूरी ग्रेवी को सोख लेंगे और बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे खाने में। तो ये ग्रेवी एकदम गर्म होनी चाहिए, कोफ्ते भले ही ठंडे हों। तो ग्रेवी आप देख सकते हैं एकदम गर्म है और थोड़ी सी थिक हो गई है रखने के बाद। दोबारा से गर्म की थी मैंने ग्रेवी को। अब मैंने कोफ्तों को डाल दिया है ग्रेवी में। अब कोफ्ते को सर्व करेंगे। ये देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से कोफ्ते के ऊपर लग गई है ग्रेवी और बहुत ही टेस्टी ग्रेवी बनी थी, बहुत ही अच्छे कोफ्ते बने थे। आप एक बार ज़रूर बना करके देखें। वेजिटेबल कोफ्ते बन करके तैयार है। मैंने पराठे के साथ और सलाद के साथ सर्व किए थे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो कमेंट ज़रूर करें और मेरी वीडियो को शेयर करें अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। लाइक करें और शेयर करें। बाय बाय, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।